सेनेटरी पैड को फ्री कराने को लेकर madhyapradesh के सुरेंद्र बामने ने साइकिल यात्रा निकालकर सेनेटरी पैड को फ्री करने का अभियान शुरू किया है। ग्रामीण अंचल में आज भी महिलाएं एवं बच्चियां गंदे कपड़े यूज करती हैं, जिसकी वजह से गंभीर बीमारियां हो रही हैं। सुरेंद्र बामने सेनेटरी पैड को फ्री करवाने को लेकर madhyapradesh में साइकिल यात्रा पर हैं। सुरेंद्र बामने इटारसी के नर्मदापुरम अमराई गांव से हैं। ये 6 दिसंबर 2023 से साइकिल यात्रा निकालकर हर जिले में जाकर महिलाएं एवं बच्चियों को सेनेटरी पैड के बारे में जागरूक कर रहे हैं एवं जिले के कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम आवेदन देकर मुख्यमंत्री से सेनेटरी पैड को फ्री करने के लिए मांग कर रहे हैं। सिंगरौली पहुंचे सुरेंद्र बामने ने बताया कि अब तक 111 दिनों में 6350 किलोमीटर की साइकिल यात्रा कर चुके हैं और महिलाओं एवं बच्चियों को जागरूक कर रहे हैं। सुरेंद्र बामने ने बताया कि वह मुंबई में सीरियल पर काम करते हैं। राधा कृष्ण चंद्रगुप्त जैसे सीरियलों में काम करके जब वह अपने घर इटारसी के अमराई जा रहे थे, तभी उन्हें ट्रेन में खंडवा में एक नाबालिग बच्ची पीरियड से परेशान दिखाई दी। उन्होंने उस बच्ची की मदद की और वहां वहीं से ठान लिया और सेनेटरी पैड को फ्री करवाने को लेकर साइकिल यात्रा शुरू की। सुरेंद्र बामने ने बताया है कि ग्रामीण अंचल में आज भी महिलाएं एवं बच्चियां गंदे कपड़े यूज करती हैं, जिसकी वजह से उन्हें गंभीर बीमारियां हो रही हैं एवं सर्वाइकल कैंसर से लाखों महिलाओं की मौत हो चुकी है।
ये साइकिल यात्रा का मुख्य उद्देश्य है, मैं महिलाओं के लिए मासिक धर्म स्वच्छता अभियान चला रहा हूँ। मैं ग्रामीण क्षेत्र में जाता हूँ, महिलाओं को सेनेटरी पैड के प्रति जागरूक भी कर रहा हूँ, क्योंकि आज भी ग्रामीण क्षेत्र में महिलाएं सेनेटरी पैड का इस्तेमाल नहीं करती और आज भी गंदा कपड़ा इस्तेमाल करती है, जिससे कि बहुत सी बीमारी होती है और सर्वाइकल कैंसर भी गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से होता है और bharat में कम से कम सर्वाइकल कैंसर से लाखों महिलाओं की मृत्यु भी हो गई है। मेरी सरकार से मांग है प्रदेश की सभी महिला और सभी बालिकाओं को सेनेटरी पैड निःशुल्क दिया जाए। मैं सिर्फ madhyapradesh में यात्रा कर रहा हूँ, madhyapradesh के तिरपन जिले में यात्रा कर चुका हूँ और अभी आगे के ज़िले में भी यात्रा करूँगा। यहाँ से शहडोल अनूपपुर के लिए जाऊँगा। नहीं, रात में तो पहले मैंने ठंडी के मौसम में सफ़र किया था तो दो तीन ज़िले में थोड़ी दिक्कतें हुई थी बालाघाट ज़िले में, और बाकी तो सभी जगह लोगों का सपोर्ट मिल रहा है।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।